हेई गाज विल्कम टो फेजेक्सें प्लेग्राउंड तो अब भी देखेंगे एम्स का कट अफ ठीक है तो रैंक पे फोकस करना है विकॉस देखोई यहां फाइट नहीं होता है अगर आपका माक्स एट टो है तो ज़रूरी नहीं है कि भूमनेशवर एम्स मिल ही जाएगा विकॉस जो रैंक है न उस पे मिलती है जितनी सीट रहेगी भाया उतना ही मिलेगा ठीक है तो यह 2020 का कटफ है और 2020 का जैसा था वैसा ही 2021 में भी रहेगा फोर एम्स ज्यादा फर्क नहीं आएगा मुझे नहीं लगता है कि कुछ फर्क आएगा बिकॉस सब कुछ रैंक पे होगा जो टॉप 50 वाले होंगे वो न्यू दिल्ली में ही जाएंगे 55 जो जेनरल काटिगरी टॉप 55 हो होंगे न्यू दिल्ली में जाएंगे तो रैंक पर फोकस करना ज्यादा देखना कैसे क्या हो रहा है और मैंने मार्क लिखा है इसलिए बिकॉस रैंक अभी आप लोगों को नहीं मालूम है ठीक है न्यू दिल्ली के लिए 702 702 नंबर पिछले साल का था यह फस्ट राउंड का OBC for OBC 692 for OBC क्या है 692 EWS 692 अगें बता दे रहा हूं रैंक दोनों का अलग है ठीक है 682 for General OBC 670 EWS 665 ST 608 SC 626 रैंक देख लो 16,608 नंबर पे 16,000 रैंक था ठीक है 16,000 प्लस 16,114 और 626 पे जो रैंक थी वो थी 9624 964 बत इस साल बहुत चंज होगा जोर्दपूर 677 668 for OBC EWS 665 SC 606 ST 619 रैंपूर के लिए 666 658 for OBC 655 for EWS 574 for SC and 596 for ST Bihar aims पतना जो पतना में aims है उसके लिए for General category 664 अब यहां पर देखो 658 for OBC अब इधर भी 658 है इधर भी 658 है जो डिफर है वो क्या है जो डिफरेंट है वो है रैंक 2495 और यहां पर 2495 से उपर होगा मतलम 2444 बोल सकते हो 24 यह 2344 बोल सकते हो ठीक है 656 for EWS 656 for SC 570 for ST 595 नागपूर 658 652 for EWS 654 EWS 556 for SC 378 for ST अब इसमें बहुत सारे कॉलेजेस है जो की 2021 से ओपन हो सकते हैं और बहुत ऐसे हैं जो की 2020 से खुल चुके हैं ठीक है सेशन ही स्टार्ट हो चुकी है सो सबके कटफ देख लेते हैं अब राजकुट for general category 655 for OBC 648 rank 4252 for EWS 648 rank 4352 देख सकते हो एक 100 100 rank की फर्क हो जाती है सेम मार्क से अब शर्फ PCB का देखा जाता था है कैसे क्या होता है बट इस साल वैसा नहीं होगा इस साल जैसे age limit हटा हटा दिया गया है जैसे सोहेब अपताफ ज्यादा बड़ा था तो उसे all in their rank 1 दे दिया गया था ठीक है बट वो इस साल नहीं होगा जैए एडवांस का देखना result समझ में आ जाएगी चीज़ है 557 for SC category and 594 for ST 655 3086 for general 644 OBC 644 EWS 654 SC 571 for ST 655 अगें देख लो rank में फरक है बहुत ज्यादा फरक है ठीक है 646 for OBC 641 for EWS 552 for SC and 574 575 for ST गुरपूर के लिए 649 ठीक है for general category 642 for OBC 5355 rank है 642 for EWS 5351 rank होना चाहिए 546 for SC 565 for ST 647 for general कल्यानी वेस्ट के लिए 644 OBC 638 for EWS 562 for SC and 535 for ST खेक है अब देखते हैं बिलासपूर बिलासपूर 645 for general 644 OBC 637 for EWS 539 for SC and 576 for ST देखर 643 general के लिए OBC के लिए 640 EWS 638 532 for SC and 564 for ST गुहार्टी के लिए 642 for general और OBC के लिए 638 EWS 635 SC 552 HD 563 विजयपूर 644 general और 636 OBC 634 EWS 533 SC and 559 HD ठीक है और बार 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 बता रहूं दिमाग में एक चीजे रखना रैंक पर फोकस करना और अब भी आपका रैंक नहीं है तो अराम से वेट करो जब तक रैंक नहीं आ जाती और मार्क्स चाहिए तो मार्क्स ऐसा ही कुछ रहाएगा ठीक है थोड़ा सा मार्स डिफर कर सकता है बिकॉज इस साल का कंडिशन और लास्ट येर का कंडिशन और मार्क्स में फर्क आएगा ही आएगा मार्क्स 100% फर्क आएगा तो वेट करो ठीक है बट इतना ही रहेगा और ये प्रोक्स ऐसा ही कुछ रहेगा ठीक है तो थैंक्स और बेस्ट अफ लग और एक बहुत इंपोर्टेंट पोइंट है देखो एम्स हो या कोई भी अब भी कोई फर्क ने पड़ता जो फर्क पड़ेगा वो होगा नीट पीजी के लिए ठीक है रियल जो कॉम्पेटेटिव एग्जाम होगा वो होगा नीट पीजी के लिए ये स्रिफ और स्रिफ है कि भाईया आप अप अम्बीबियस की कोई वैलू नहीं है चने की भूज करो और फिर फोडो उदर और उदर अच्छी कॉलेज बहुत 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 ज्यादा इंपोर्टेंट होता है ठीक है नीट पीजी के लिए फिर पीजी करोगे फिर नीट एसेस फिर अगेन वह बहुत ज्यादा वह भी कॉम्पेटेटिव है और नीट एसेस करोगे तब आप consultant बनोगे तब आप specialist बनोगे तब चीज़े अच्छी होती है so focus करो college पे सरिफ college मिल जाए काफी है ठीक है और कुछ भी नहीं चाहिए government college होनी चाहिए बस और preparation करना नीट PG के लिए अच्छे से पढ़ना वह भी मैं कराता हूं उसके भी lectures upload होते हैं जैसे नीट PG में जितने भी कराएं दो तिन question तो आहीं थे एक rheumatoid arthritis sorry rheumatic fever और एक hyperplasia and dysplasia का question आया था ठीक है so thanks